सो जैसे मैं आपसे हर बार कहते आया हूँ कि जैसे जैसे आप विटामिन्स पढ़ते जाते हैं, जैसे जैसे आप कुछ भी आगे बढ़ते जाते हैं, चीज़ें आसान होना शुरू हो जाती है। तो उसी लेवल पे हम विटामिन B2 को देखेंगे। B1 I hope आपने देख रखा हो और कोई भी विटामिन का वीडियो छूटा हो तो इसके बाद ज़रूर देखना। इस वीडियो में हम विटामिन B2 को इतना आसान बना देंगे कि आपको कभी भूलने में, कभी <laughs> याद रखने में दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं विटामिन B2 के साथ। तो विटामिन B2 कोई भी विटामिन होगा, सबसे पहली हेडिंग क्या आएगी? केमिस्ट्री, ठीक है। तो केमिस्ट्री में आपको क्या याद रखना है, this is your model, ठीक है। अब इसको क्या करना है पहले देखते हैं। केमिस्ट्री में जाने से पहले तीन पॉइंट जो आपको हमेशा याद होना चाहिए विटामिन B2 के लिए, कि ये हीट से स्टेबल है बट लाइट से डरता है। ओके, लाइट से डरता है इसलिए लाइट सेंसिटिव है, फोटोथेरेपी करेंगे तो ये लॉस्ट हो जाएगा। और साथ ही साथ ये पिगमेंटेड विटामिन है। पिगमेंटेड मतलब अगर यूरिन में पास आउट होगा तो कुछ कलर देगा। कौन सा कलर देगा? जिस कलर से लिखा है, येलो। ओके, सो ये तीन पॉइंट याद होना चाहिए हीट, लाइट और पिगमेंट के हिसाब से। अब बात करते हैं स्ट्रक्चर की। तो स्ट्रक्चर में आपसे यदि एक लाइन में कह दूं कि five seven dimethyl isoalloxazine attach to D ribitol by a nitrogen atom, क्या समझ में आया? कुछ नहीं, ठीक है। पर अब हम समझते चलते हैं क्या चीज होती है, ठीक है। आपको स्ट्रक्चर याद नहीं रखना है, आपको डॉक्टर बनना है। Okay, so what you just need to have an idea. तो ये आपसे मैं कह रहा हूं, ये एक हीट्रोसाइक्लिक रिंग होती है जिसका नाम है वो क्या, आइसोएलोक्साजीन। ओके, तो आइसोएलोक्साजीन रिंग ये है और ये आपका राइबिटॉल है, ठीक है। अब किताब कहती है कि इन दोनों को अटैच कर दो तो ये जो बना this is your vitamin B2। Vitamin B2 क्या कहलाता है? Riboflavin. ओके, तो पहले मैं आपको बता दूं, this vitamin B2 is riboflavin, vitamin B1 is thiamine, ठीक है, ये हम देख चुके हैं। तो अब Riboflavin में वो क्या कह रहा है कि बेसिकली आइसोएलेक्साजिन देख सकते हैं आप, हेटेरोसाइक्लिक थ्री रिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये जो हेटेरोसाइक्लिक है ये अटैच्ड है डी राइबिटॉल से। Okay, this is your ribitol and then ultimately they will get attached by nitrogen atom. तो ये आपका क्या बन गया, विटामिन B2, जो कि आपका राइ, मतलब Riboflavin है। ओके, अब इसमें आपने Riboflavin क्यों बोला? क्योंकि बेसिकली वो फ्लेविन कंपाउंड होता है, बाकी सारा ये जो आइसोएलेक्साजिन रिंग बनाती है और ये आपका राइबिटॉल राइबो। ओके, तो ये चीज क्लियर हो गई। अब राइबिटॉल क्या है? Basically ribitol is nothing but ribose only, but उसका ओपन चेन फॉर्म है जिसमें जो अल्डिहाइड ग्रुप है वो रिड्यूस हो चुका है अल्कोहल में, ठीक है। तो उसमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बस आपको इतना बेसिक्स पता होना चाहिए। तो अब क्या होगा, अब ये राइबिटॉल जो है फर्दर अब स्ट्रक्चर को थोड़ा और कॉम्प्लिकेट करते हैं, ठीक है। तो ये आपने पकड़ लिया Riboflavin. अब मैंने आपको दो स्ट्रक्चर और दे दिए, ठीक है। तो क्या बहुत वास्ट हो गया? नहीं, आपसे मैंने कहा है विटामिन है, विटामिन के सिर्फ कोएंजाइम याद रखिए, ठीक है। तो जो ये स्ट्रक्चर है ये बेसिकली आपने क्या करा, राइबी Riboflavin तो था ही, अब आप उसके साथ दो चीज बनाना चाहते हैं, एफ एम एन और एफ ए डी। काफी बार सुना होगा, ठीक है, बहुत अच्छा है, काफी सही चीज चीजों में आता है। तो राइबिटॉल बेसिकली जब और फॉस्फेट अटैच कर दोगे तो एफ एम एन बन जाएगा, और जब AMP उस पर जुड़ जाएगा, ATP will donate AMP, okay, so जो AMP जुड़ेगा तो फिर FAD हो जाएगा। अल्टीमेटली आपको क्या याद रखना है, nothing but this is your riboflavin and it will give two coenzymes, okay, these are FMN and these are your FAD, ठीक है। स्ट्रक्चर में बिल्कुल नहीं जाइए, बस माइंडसेट में रखिए ताकि आपको जब भी स्ट्राइक करे vitamin B2 riboflavin, you should know riboflavin, तोड़ो जोड़ो कोएंजाइम बनाओ, ओके, दैट्स इट। तो अब बात करते हैं Functions की। तो Functions मैंने आपसे कहा था विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में फंक्शन इतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आपको क्लिनिकल चीजें ज्यादा पता होना चाहिए। तो फंक्शन में आपको क्या पता है, अब देखिए कोएंजाइम एसोसिएट होगा एंजाइम से, ठीक है। कोएंजाइम ये जो Riboflavin फ्लेवो पार्ट वहां से आया, एंजाइम अपने आप में क्या होती है, प्रोटीन, तो फ्लेवो प्रोटीन्स, ठीक है। अब FMN जिसके साथ अटैच्ड है वो कौन सी एंजाइम है, दो, कॉम्प्लेक्स वन ETC का, आई होप आपको कॉम्प्लेक्स वन पता हो कौन है, है ना, और जो एल अमीनो एसिड ऑक्सीडेज है वो, तो ये दो जो एंजाइम्स है ये FMN से अटैच्ड है, और complex two D amino acid oxidase बिल्कुल उल्टा, ठीक है। और एक असाइल कोएंजाइम है डिहाइड्रोजिनेज, अगेन मैं आपसे कहूंगा फैटी एसिड सिंथेसिस का वीडियो नहीं देखा हो मेरा तो देखें, उसमें ये एंजाइम आती थी, हमने मेंशन किया है, ठीक है। और जब ETC आएंगे तो ये चीज़ें भी कवर कर लेंगे। तो आई होप ये चीज़ क्लियर हो। तो अल्टीमेटली ये सब इससे क्या हुआ कि ये, ये पूरी रिएक्शन यदि आपको थोड़ा बेसिक पता हो तो ये सब रेडॉक्स रिएक्शन होती है, ठीक है। और ये भी अगेन फंक्शन मैं बोल रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको गलती से भी नहीं भूलना है फंक्शन, ठीक है। तो रेडॉक्स रिएक्शन हुई काय के लिए, एनर्जी प्रोडक्शन के लिए। विटामिन बी वन क्या था, एनर्जी प्रोडक्शन, विटामिन B2 भी क्या है, एनर्जी प्रोडक्शन। आप देखते चलिए कौन से विटामिन एनर्जी में आएंगे, हम बाद में समाप्त करेंगे। सो vitamin B2 भी आपको क्लियर हो गया Functions के लिए। अब बात करते हैं डेफिशिएंसी की। तो डेफिशिएंसी में कुछ नहीं है, बस तीन dermatologically I should say condition है जिनको बस आप पिक्टोग्राफिक से भी याद रख सकते हैं, चिलोसिस, ग्लोसाइटिस, डर्मेटाइटिस, ओके। तो चिलोसिस में क्या है, जो फिशर्स हैं आपके माउथ के, उनके कॉर्नर्स में, मतलब बेसिकली कॉर्नर्स में फिशर हो जाएंगे, ठीक है। कई बार ये एक्सटेंड होके पूरा लिप भी कट कर देते हैं ना, तो this is your cheilosis. Then there is glossitis, basically papilla, जो पेपिले पूरे लॉस हो चुके हैं और टंग का कलर कैसा हो जाएगा, magenta like, okay. Then your it is seborrhoeic dermatitis, ये इस एरिया की है, स्काल्प पे भी हो सकती है। तो ये बेसिकली काफ़ी कंडीशंस होती हैं। बट अगेन अगर आपसे मैं सिबोरिक डर्मेटाइटिस कह दूं या ग्लोसाइटिस कह दूं, you won't be able to diagnose B two. क्यों? क्योंकि ये चीज़ें बहुत सारी जगह मिलती है, तो कैसे याद रखेंगे? तो उसके लिए आपको अगेन कुछ डायग्नोस्टिक टेस्ट पता होना चाहिए जो कि हमें B2 में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो बिना डायग्नोस्टिक टेस्ट के you can't give a sure shot about what a particular vitamin deficiency is. So again as I would say, toxicity का आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, टॉक्सिसिटी का कुछ झंझट नहीं है क्योंकि ये वाटर सॉल्युबल विटामिन है। So this is all you need to know regarding vitamin B2, basically वो और उसके Functions और फिर ultimately deficiency. So I hope things are clear now and vitamin B complex is becoming simpler now. So do share it with your friends and make learning easy for them too. तो अब वापस सेम क्वेश्चन, बस डेफिशिएंसी डिसऑर्डर किसका बताना है आपको, विटामिन B2 का। तो कमेंट्स बॉक्स में आंसर कर दीजिए। Thank you, stay safe, stay healthy.